जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। लगातार आप जान रहे हैं कि सातवें चरण की बहाली को लेकर विद्यार्थी द्वारा यानी कि अभ्यर्थी के द्वारा आज भी आंदोलन का डेट दिया गया है। तो आप देख ले आज का ये क्या है, कैसे है, आप सबके लिए शायद बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है और ये आपके लिए बेहद ही अहमियत रखता है इस खबर को। चूँकि देखें आज का क्या है, कैसे है, आज समीक्षा बैठक है मुख्यमंत्री जी के द्वारा, तो देखिए उसमें क्या होगा, कैसे होगा, आप सबके लिए क्या इसमें कुछ लाभ हो सकता है। वित्त विभाग की हरी झंडी मिली, कक्षा एक से बारह तक के लिए होनी है बहाली, यानी कि वित्त विभाग ने हरी झंडी दे दी। शिक्षक शिक्षक भर्ती नियमावली पर मुहर, पौने दो लाख पदों पर वैकेंसी जल्द। अब देखिए ये जल्द क्या है, कब तक है, बहुत बार जल्द होता है। तो देखिए राज्य के स्कूल में कक्षा एक से बारह तक लगभग पौने दो लाख शिक्षकों की बहाली के लिए शिक्षक नियमावली 2022 को वित्त विभाग की हरी झंडी मिल गई। शिक्षक बहाली सहित शिक्षा विभाग से जुड़ी योजनाओं की मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में गुरुवार को बैठक होगी। समीक्षा के दौरान मुख्यमंत्री के निर्देश के आधार पर शिक्षा विभाग अंतिम रूप से प्रस्ताव तैयार कर कैबिनेट को भेजेगा। समीक्षा के दौरान ही प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षक बहाली के लिए btet आयोजित किए जाए या नहीं, इस पर भी चर्चा होगी, हो सकती है। stet आयोजित आयोजन पर भी बात होगी। और छठे चरण के तहत हाई स्कूल में शिक्षक बहाली प्रक्रिया नवंबर में पूरी हो जाएगी। माना जा रहा है कि दिसंबर अंत तक या फिर अगले साल शुरू में सातवें चरण के शिक्षक बहाली के लिए वैकेंसी आएगी। शिक्षक नियुक्ति नियमावली में btet, ctet और stet के रिजल्ट पर 60% और शैक्षणिक व प्रशिक्षित योग्यता यानी मैट्रिक से स्नातकोत्तर और डीएलएड और बीएड तक 40% वेटेज का प्रावधान है। सातवें चरण में शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थियों से केंद्रीकृत यानी कि सेंट्रलाइज तरीके से ऑनलाइन आवेदन के लिए आ, मांगे जाएंगे। किस नियोजन इकाई में शिक्षक बनना चाहते हैं, इसका ऑप्शन आ, जाए दिया जाएगा, रहना चाहिए, मांगा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या कह रहा है, क्या नहीं कह रहा है, इसको आप जरूर देखें। और जनप्रतिनिधि पूरी तरह बहाल होंगे, बाहर होंगे, यानी कि बहाली के लिए चयन प्रक्रिया में मुखिया, प्रमुख, जिला परिषद अध्यक्ष, मेयर सहित जनप्रतिनिधि बाहर रहेंगे। अच्छी बात है। चयन के बाद अभ्यर्थियों की सूची पंचायत और नगर निकायों में भेज दी जाएगी और नियुक्ति होगी। प्रारंभिक स्कूल में लगभग एक लाख शिक्षकों की बहाली होनी है, जबकि हाई स्कूल में लगभग पचहत्तर से अस्सी हजार रिक्ति बताई जा रही है। कक्षा एक से आठ तक के शिक्षक <coughs> बहाली में शामिल होने के लिए अभी btet और ctet उत्तीर्ण लगभग ढाई लाख अभ्यर्थी है।
शिक्षक बहाली के लिए राज्य स्तर पर विभागीय कमेटी होगी जो मेधा सूची तैयार से लेकर चयन प्रक्रिया पूरी कराएगी। पटना को छोड़कर अन्य जिला में नियोजन इकाई में चयनित अभ्यर्थियों को 28 सितंबर को नियुक्ति पत्र दिया जाना है। छठे चरण में छब्बीस हजार से अधिक पद रिक्त रहना तय है। यह सातवें चरण में बहाली में जोड़ी जाएगी। अब देखिए, थोड़ा सा ध्यान देंगे और ध्यान देने का प्रयास करें। चलिए आपसे बता दें क्या कहा जा रहा है। शिक्षक भर्ती सातवें चरण कक्षा एक से बारह तक पौने दो लाख पर आएगी वैकेंसी, लेकिन आप ये देख सकते हैं। और क्या है, आज समीक्षा बैठक है। सितंबर को भास्कर में प्रकाशित खबर, जिला से भेजी गई थी रिक्ति, प्रारंभिक स्कूल के लिए इतना लाख की रिक्ति भेजी गई, इसमें सुधार के बाद लगभग एक लाख रिक्ति और रह गई। उच्च और उच्चतर माध्यमिक स्कूल के लिए बत्तीस हज़ार सात सौ चौदह शिक्षकों की बहाली के लिए अब तक सत्ताईस सौ सत्ताईस सौ सोलह ही योग्य अभ्यर्थी मिले हैं। जिन इका, नियोजन इकाई में काउंसलिंग पूरी नहीं हो सकी उसके लिए एक अलग शेड्यूल जारी किया जाएगा। और एक खबर है, तीन सौ तिहत्तर अंकेक्षक भर्ती परीक्षा का जो अंकेक्षक भर्ती की मुख्य परीक्षा दो से चार नवंबर तक, यानी कि बिहार पंचायत अंकेक्षक सेवा बहाली के लिए लिखित मुख्य परीक्षा दो से चार नवंबर तक होगी। दो नवंबर को सामान्य हिंदी व सामान्य अध्ययन प्रथम पत्र की परीक्षा होगी। तीन को सामान्य अध्ययन द्वितीय पत्र की ऐच्छिक विषय की परीक्षा होगी। आप देख सकते हैं यही ctet से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण यानी कि विद्यार्थी।